दोस्तों, पांडवों ने महाभारत को जीतने के बाद करीब 36 सालों तक हस्तिनापुर पर राज किया। पांडवों के राज के दौरान ही कृष्ण और बलराम ने अपने प्राणों का त्याग कर दिया। ये सब देखकर पांडवों और द्रौपदी ने भी अपने शरीर के साथ स्वर्ग जाने का निर्णय लिया, जिसके बाद पांचों पांडव और द्रौपदी स्वर्ग जाने के लिए निकल पड़े, लेकिन वो सभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाए। उनमें से सिर्फ युधिष्ठिर को ही स्वर्ग नसीब हुआ। उस दौरान युधिष्ठिर ने देखा कि दुर्योधन जैसा पापी वहां पहले से ही मौजूद था। ऐसे में दोस्तों, सवाल ये आता है कि पांडव हमेशा धर्म के रास्ते पर ही चले, लेकिन इसके बावजूद भी उनको स्वर्ग क्यों नसीब नहीं हुआ और उनमें से सिर्फ युधिष्ठिर को ही स्वर्ग क्यों नसीब हुआ? इन सभी सवालों के जवाब आपको आगे वीडियो में मिलने वाले हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, 18 दिनों तक चला महाभारत का युद्ध दुर्योधन की मृत्यु के बाद खत्म हो गया था। यह युद्ध इतिहास के सबसे बड़े युद्धों में से एक माना जाता है। इस युद्ध के बाद अपने बेटे को खोने वाले धृतराष्ट्र और गांधारी को राजमहल के ऐशो आराम रास नहीं आए। उन्हें महल में अकेलापन महसूस होने लगा और इसी अकेलेपन को दूर करने के लिए दोनों ने राजमहल छोड़ दिया और अपने जीवन के आखिरी पलों तक जंगल में रहे। दूसरी तरफ भगवान श्री कृष्ण का यदुवंश भी धीरे धीरे खत्म हो गया, जिसके चलते श्री कृष्ण भी पांव में एक तीर लगने के बहाने अपनी लीला समाप्त कर चले गए। इस समय पांडव पूरी शान से हस्तिनापुर पर राज कर रहे थे। 36 साल तक राजर्षि जीवन जीने के बाद पांडवों को यह एहसास होने लगा कि धरती पर उनका काम पूरा हो गया है और उनके लिए पृथ्वी लोक छोड़ने का यही सही समय है। युयुत्सु को पूरे राज्य की देखभाल का जिम्मा सौंपने के बाद पांडवों ने अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित को हस्तिनापुर का नया राजा घोषित किया और महर्षि वेदव्यास से आज्ञा लेकर पांचों पांडव द्रौपदी के साथ स्वर्ग की यात्रा पर चल पड़े। लेकिन स्वर्ग की इस यात्रा के दौरान अर्जुन ने लालच में अपने दिव्य गांडीव धनुष और तरकश को नहीं छोड़ा था। यात्रा के दौरान पांचों पांडव कई नदियों, पहाड़ों और समुद्रों की यात्रा करते हुए लाल सागर तक पहुंचे, जहां अग्निदेव प्रकट हुए और उन्होंने अर्जुन से उनके दिव्य गांडीव धनुष और तरकश को छोड़ने के लिए कहा, क्योंकि उनका काम भी तब तक पूरा हो चुका था। अग्निदेव को गांडीव धनुष और तरकश देने के बाद पांडव अपने मार्ग में आगे बढ़े, जहां एक कुत्ता भी उनके साथ साथ चलने लगा। जब पांडव ने उस कुत्ते के बारे में पूछा तो युधिष्ठिर ने कहा कि यह कुत्ता उनका वफादार है, इसलिए उनके साथ चल रहा है। इसके बाद पांडवों ने पृथ्वी की परिक्रमा पूरी करने की इच्छा से उत्तर दिशा की ओर यात्रा की। उत्तर दिशा में पृथ्वी की परिक्रमा करने के बाद केदारनाथ में पांडवों को शिव ने दर्शन दिए और उन्हें स्वर्ग का रास्ता बताया। रास्ते में आगे चलते समय पांडवों ने बालू यानी रेत से भरे रेगिस्तान को पार करने के बाद सुमेरु पर्वत के दर्शन किए। तभी मार्ग में आगे चलकर इंद्रदेव उनके सामने प्रकट हुए और उन्होंने पांडवों से कहा कि मैं तुम्हें लेने आया हूं। तभी युधिष्ठिर ने कहा कि प्रभु क्षमा करें, हम लोग आपके साथ स्वर्ग नहीं जा सकते क्योंकि हम सभी मनुष्य हैं और हमारे लिए अपने बल पर ही स्वर्ग तक की यात्रा करना उचित होगा। युधिष्ठिर के मुंह से ऐसी बात सुनकर देवराज इंद्र प्रसन्न हुए और वहां से चले गए। जिसके बाद सभी पांडव भाई अपने मार्ग में तेजी से आगे चलने लगे। मार्ग में चलते हुए वो सभी बद्रीनाथ के पास सरस्वती नदी तक पहुंचे, जिसको पार करना द्रौपदी के लिए मुश्किल हो गया था, जिसके चलते भीम ने एक चट्टान को नदी के बीचों बीच डाल दिया, जिस पर चलकर द्रौपदी ने सरस्वती नदी को पार किया। कहा जाता है कि माना गांव में सरस्वती नदी की शुरुआत में आज भी वो चट्टान मौजूद है, जिसे सभी लोग भीम पुल के नाम से भी जानते हैं। थोड़ी दूर चलने के बाद द्रौपदी एक जगह पर लड़खड़ाते हुए गिर गईं, जिसे देखकर भीम ने युधिष्ठिर से पूछा कि द्रौपदी ने आज तक कोई पाप नहीं किया, फिर उसके साथ ऐसा क्यों हुआ? इसके जवाब में युधिष्ठिर ने भीम से कहा कि द्रौपदी हम पांचों भाइयों में से सबसे ज्यादा प्यार अर्जुन से करती थी, इसलिए वो स्वर्ग पहुंचने के पहले ही लड़खड़ा कर गिर गई। यह कहकर युधिष्ठिर ने द्रौपदी को देखे बगैर अपनी यात्रा जारी रखी। थोड़ी देर चलने के बाद सहदेव भी गिर गए। तब भीम ने युधिष्ठिर से सहदेव के पाप के बारे में पूछा तो युधिष्ठिर ने कहा कि सहदेव को अपनी विद्वता पर घमंड था, जिसके चलते वो किसी को अपने बराबर नहीं समझता था, इसलिए सहदेव की ऐसी हालत हुई। इसके बाद बाकी बचे पांडव अपना आगे का मार्ग तय करते हैं, लेकिन तभी नकुल भी बीच में गिर जाता है और उसकी यात्रा भी अधूरी ही रह जाती है। जब भीम ने इसका कारण युधिष्ठिर से पूछा तो उसने कहा कि नकुल को अपने सुंदर होने पर बहुत घमंड था, इस वजह से वो भी स्वर्ग नहीं पहुंच पाया। थोड़ी आगे चलकर नकुल के बाद अर्जुन भी रास्ते में गिर पड़ा, जिसका कारण बताते हुए युधिष्ठिर ने कहा कि अर्जुन को अपने पराक्रम और युद्ध कौशल पर बहुत घमंड था और उसने कहा था कि वो एक ही दिन में अपने सारे दुश्मनों को खत्म कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और यही कारण है कि आज उसकी ऐसी हालत हुई। सभी भाइयों के पापों के हिसाब देते हुए युधिष्ठिर अपने भाई भीम और उस कुत्ते के साथ आगे बढ़ने लगे, लेकिन तभी एक जगह भीम गिर पड़ा। तब भीम के पूछने पर युधिष्ठिर ने भीम से कहा कि तुम खाते बहुत ज्यादा थे और अपनी शक्ति का झूठा दिखावा करते थे, यही कारण है कि आज तुम इन हालातों में हो। इसके बाद अब सिर्फ युधिष्ठिर और वो कुत्ता ही बचे थे। दोनों अपना सफर तय करने के बाद स्वर्ग के दरवाजे पर पहुंचे। तब उन्हें दरवाजे पर देवराज इंद्र मिले। देवराज इंद्र को अपने सामने देखकर युधिष्ठिर ने उनसे कहा कि मेरे चारों भाई और द्रौपदी यात्रा के बीच में ही गिर गए थे, उन्हें भी अपने साथ ले आइए। इसके बाद इंद्र ने युधिष्ठिर को बताया कि उनके भाई और द्रौपदी पहले ही शरीर छोड़कर स्वर्ग पहुंच गए हैं, लेकिन सिर्फ युधिष्ठिर को ही अपने शरीर के साथ ही स्वर्ग जाने का मौका मिला। देवराज इंद्र ने युधिष्ठिर से कहा कि यह कुत्ता आपके साथ स्वर्ग में नहीं आ सकता, जिसके बाद युधिष्ठिर ने इंद्र से कहा कि यह कुत्ता भी उनके साथ स्वर्ग जाएगा। काफी देर तक समझाने के बाद जब युधिष्ठिर नहीं माने तो कुत्ते के रूप में वहां मौजूद यमराज अपने असली रूप में प्रकट हो गए। जिस कुत्ते को युधिष्ठिर पूरे रास्ते अपना वफादार समझ रहे थे वो असल में यमराज थे। युधिष्ठिर की अच्छाई और सच्चाई को देखकर यमराज बहुत खुश हुए और उन्हें आशीर्वाद देकर वहां से चले गए। जिसके बाद इंद्र और युधिष्ठिर रथ में बैठकर स्वर्ग की ओर चल पड़े। जब युधिष्ठिर स्वर्ग पहुंचे तो उन्हें काफी ज्यादा आश्चर्य हुआ, क्योंकि युधिष्ठिर ने देखा कि दुर्योधन भी दूसरे देवताओं के साथ स्वर्ग में एक दिव्य सिंहासन पर बैठा हुआ था। युधिष्ठिर ने जब इसका कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि दुर्योधन ने भले ही अपने जीवन में झूठ और अधर्म का साथ दिया था, लेकिन अर्जुन और भीम जैसे योद्धाओं से हिचकिचाहट के बिना अपनी हार को सामने देखते हुए भी जिस बहादुरी से उसने युद्ध किया था, उस समय पराक्रम और साहस की वजह से आज उसे यह पद मिला है। साथ ही युधिष्ठिर ने यह भी देखा कि उनके भाई और द्रौपदी वहां नहीं है। तब युधिष्ठिर ने देवराज इंद्र से अपने भाइयों से मिलने की इच्छा जताते हुए कहा कि उनके भाई और द्रौपदी को जिस लोक में जगह मिली हो, उन्हें भी उस लोक में स्थान चाहिए। अपने भाइयों से बेहतर मुझे कुछ भी मंजूर नहीं है। इसके बाद देवराज इंद्र ने युधिष्ठिर को एक देवदूत के साथ भेज दिया। देवदूत के साथ चलते चलते युधिष्ठिर एक ऐसे रास्ते पर पहुंच गए जहां बहुत अंधेरा था। चारों तरफ से गंदी स्मेल आ रही थी, ऊपर गिद्ध मंडरा रहे थे और उनके आसपास ढेर सारी लाशें थीं। रास्ते की मुश्किलों से तंग आकर युधिष्ठिर ने देवदूत से पूछा कि उन्हें इस रास्ते पर आगे और कितनी दूर चलना होगा। इसके जवाब में देवदूत ने कहा कि दरअसल वो लोग असीपत्र नाम के नरक के रास्ते पर हैं। देवदूत ने बताया कि देवताओं ने उसे यह आदेश दिया है कि आप जब चलते चलते थक जाएं तो मैं आपको वापस ले आऊं, इसीलिए अगर आप थक गए हैं तो क्या हम वापस चलें। लेकिन जैसे ही युधिष्ठिर वापस जाने को मुड़े तो उन्हें वहां पर दुखी लोगों की आवाजें आने लगी, जो उन्हें वहीं पर थोड़ी और देर रुकने के लिए बोल रही थी। युधिष्ठिर ने उनसे नाम पूछा तो उन्होंने अपना नाम कर्ण, अर्जुन, नकुल, सहदेव, भीम और द्रौपदी बताया। यह सुनकर युधिष्ठिर ने देवदूत से कहा कि तुम वापस चले जाओ, क्योंकि मैं अपने भाइयों को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। देवदूत ने यह बात स्वर्ग पहुंचकर इंद्र को बताई। कुछ देर बाद देवराज इंद्र समेत कई देवता खुद उस जगह पर पहुंच गए जहां पर युधिष्ठिर मौजूद थे। देवताओं के आते ही वहां पर सुगंधित हवा चलने लगी और चारों ओर उजाला हो गया। यह देख युधिष्ठिर ने देवताओं से पूछा कि यह सब क्या है, तो देवराज इंद्र ने बताया कि तुमने अश्वत्थामा की मौत की झूठी खबर देकर छल से द्रोणाचार्य का वध कराया था, उसी की वजह से तुम्हें भी छल से कुछ देर के लिए नरक में समय बिताना पड़ रहा है। अब तुम मेरे साथ स्वर्ग को चलो, जहां तुम्हारे भाई और अन्य वीर पहले ही पहुंच गए हैं। उसके बाद देवराज इंद्र के कहने पर युधिष्ठिर ने देव नदी गंगा में स्नान किया। स्नान करते ही उन्होंने मानव शरीर त्याग करके एक दिव्य रूप धारण कर लिया। इसके बाद बहुत से महर्षि उनकी स्तुति करते हुए उन्हें वहां से ले गए, जहां अर्जुन, भीम, नकुल और सहदेव आनंद पूर्वक विराजमान थे। युधिष्ठिर ने देखा कि वहां पर उनके भाइयों के साथ साथ श्री कृष्ण और द्रौपदी भी मौजूद हैं। युधिष्ठिर ने देखा कि भीम वायु देवता के पास बैठे हुए थे, कर्ण सूर्य के समान तेज धारण किए हुए थे और नकुल सहदेव अश्वनी कुमारों के साथ बैठे हुए थे। इंद्र ने युधिष्ठिर को बताया कि ये जो साक्षात भगवती लक्ष्मी दिखाई दे रही हैं, इनके अंश से ही द्रौपदी का जन्म हुआ था। इसके बाद देवराज इंद्र ने महाभारत युद्ध में मारे गए सभी वीरों के बारे में विस्तार पूर्वक बताया। इस प्रकार युधिष्ठिर ने अपने भाइयों और अपने अन्य सगे संबंधियों को देखकर बहुत खुशी जाहिर की। तो दोस्तों, ये थी पांडवों और द्रौपदी के स्वर्ग जाने की कहानी। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर ऑन कर लें। धन्यवाद।